Hi everyone, welcome back to a new video. और ये वीडियो है आप लोगों के लिए Germany जो है डी visa के बारे में, ठीक है। तो इसके बारे में हम बात करेंगे, Germany की जो वैकेंसीज़ हैं आप लोगों के लिए उसके बारे में। तो इससे पहले कि मैं वीडियो स्टार्ट करूं, अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को कर दो लाइक, शेयर कर दो उनके साथ जो इस तरह की वीडियोज़ या इस तरह की अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे हैं। तो चलो ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पर जो है ये अनस्किल्ड डी कैटेगरी में Germany के लिए है, नेशनल work permit visa है, इंडियन नेपाली सिटीजन इसके लिए दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। Work permit डी कैटेगरी रहेगी। visa की जो वैलिडिटी है initial six months with two year TRC, तो टीआरसी मिल रही है आपको जो कि रिन्यूएबल बेसिस पे रहेगी दोनों चीज़ें मतलब, ठीक है। और जो टीआरसी मिल रही है वो है टेम्परेरी रेजिडेंस कार्ड, ठीक है। इसके थ्रू आप किसी भी शेंगेन कंट्री में मूव कर सकते हो इसके बाद, ठीक है। और इसमें अब जो शेंगेन कंट्रीज़ हैं वो 29 हो चुकी हैं, आपको पता होगा सबको। तो ग्रुप हो गया है ये, तो आप बिना किसी रोक टोक के, बिना किसी एक्स्ट्रा खर्च के जो है मूव कर सकते हो। या फिर अगर आपको अच्छा लगता है किसी दूसरी कंट्री में जॉब या अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है तो आप मूव कर सकते हो ईजिली, ठीक है। अब यहाँ पर अगर बात करें तो और इसमें जॉब कैटेगरी है आप लोगों के लिए जिसमें अप्लाई करना है आपको, वो है चिकन प्रोसेसिंग फैक्ट्री में, ठीक है।
होने वाला आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो श्रेणी क्रम पूछा आपसे, वह आर बराबर R one plus R two plus R three plus R four था, और समानांतर क्रम पूछा आपसे वन अपॉन आर बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus one upon R four, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
लोडिंग और अनलोडिंग का आपका यहाँ पर काम रहेगा। कंस्ट्रक्शन साइट हेल्पर की भी रिक्वायरमेंट है। देखो जो रिक्वायरमेंट है वो बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। जॉब कैटेगरीज क्या क्या है। चिकन प्रोसेसिंग फैक्ट्री जिसमें लोडिंग अनलोडिंग का काम है।
आगे देखिए।
कंस्ट्रक्शन साइट हेल्पर इसमें भी काम है। लोडिंग टाइम जो रहेगा वो 50 से 60 minute in a day only, इससे ज़्यादा का नहीं है, ठीक है। बाकी टाइम आपको अदर काम रहेगा। तो ये मत सोचना कि पूरे दिन भर आपको जो है उठक पटक लगा रहना है, ऐसा कुछ नहीं है।
Disconnected.
लोडिंग अनलोडिंग केवल एक घंटे, इससे ज़्यादा की आपकी नहीं है, 50 से 60 मिनट ओनली, ठीक। जेंडर इसमें मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। SALARY की बात करें तो 13 यूरोस पर आवर, ठीक है, 13 यूरोस पर आवर के हिसाब से आपको यहाँ पर SALARY मिलेगी। 35 hours of working time in a week, 35 घंटे का जो है आपको टाइम, पैंतीस से 40 ही होता है वैसे, ठीक है, यूरोपियन कंट्रीज़ में और खासकर शेंगेन कंट्रीज़ में। तो 35 घंटे का जो है आपको वर्किंग टाइम मिलता है एक वीक में। मील्स के लिए additional 350 euro provided by company, यानी कि जो खाने के लिए आपको 350 यूरो जो है कंपनी प्रोवाइड करेगी। एकोमोडेशन प्रोवाइडेड बाय कंपनी, ठीक है, ये भी आपको कंपनी प्रोवाइड कर रही है। Four people in a flat, यानी कि जो एकोमोडेशन है वो शेयरिंग पे होगा और एक फ्लैट में जो है 4 लोग रहेंगे। ट्रांसपोर्टेशन जो है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दिया जाएगा, इसमें दिया रहेगा, ठीक है।
एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो वो सबसे बड़ी बात है आप लोगों के लिए। यहाँ पर जो एज लिमिट है वो है 18 से लेकर 50 साल तक के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। टोटल प्रोसेस, प्रोसेसिंग टाइम की अगर बात करें तो 90 टू 100 वर्किंग डेज की बात है इसमें, ठीक है। तो लगभग इसमें आप 4 से 5 महीने मान के चलो, इतना लग जाता है, ठीक है। कई बार क्या होता है इससे जल्दी भी काम जो है हो जाता है, तो इतना आप फिर भी मान के चलो। लेकिन अगर आपको अप्लाई करना है तो आप इन लोगों ने इन कैटेगरीज में जो है अप्लाई कर सकते हो। अब एक बात देखो, आ, मैं आपको फिर भी बता देता हूँ, एक हिंट दे देता हूँ कि आपको जो सर्विस चार्ज इसमें रहेगा, जो लोग केवल आ, क्या बोलते हैं बुल्गारिया जैसी कंट्री या हंगरी, इन कंट्रीज़ का नहीं दे पा रहे, वो इस कंट्री में भी अप्लाई मुश्किल से कर पाएंगे। इवन नॉर्वे की भी इससे काफ़ी कम कॉस्ट में और SALARY इससे दुगनी है, मतलब बहुत अच्छी SALARY है वैसे तो। स्लोवाकिया में भी इससे अच्छी SALARY है, तो आपने वो वीडियो भी नहीं देखी है तो उसको देख लो, क्योंकि यहाँ पर जो सर्विस चार्जेस है उन कंट्रीज़ से जो है काफ़ी हाई फाई हैं। तो बाकी ये उनके लिए अच्छा है जो, जिनका ड्रीम है Germany, ठीक है। बाकी अदरवाइज़ मैं अगर आपको रिकमेंड करूँ तो आप वो वीडियोस देख सकते हो, जिनको इसमें जाना है वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.